सत्यलोक एक ऐसा स्थान जहां रहते हैं ब्रह्म साकार रूप में, एक दिव्य सिंहासन पर, बिल्कुल इंसानी शरीर के रूप में, और उनके शरीर से निकलती रहती हैं एक विशेष प्रकार की आभा। सत्यलोक एक ऐसा स्थान जहां सूर्य का प्रकाश नहीं है, जहां सूर्य दिखाई नहीं देता, ना ही चंद्रमा दिखाई देता है, चंद्रमा का प्रकाश भी नहीं है। फिर इन बिजलियों का तो चमकना ही क्या, फिर अग्नि का तो प्रकाश ही क्या, परंतु बावजूद इसके उस पूरे सत्य लोक में एक विशेष प्रकार का प्रकाश हर समय फैला रहता है, और वो प्रकाश, वो प्रकाश निकलता है उस साकार ब्रह्म के शरीर से। धरती लोक में मनुष्य शरीर में रहने वाली आत्माएं, आत्माएं जो बहुत अधिक हैं, असंख्य हैं, धरती पर रहने वाली मनुष्य शरीर वाली आत्माएं उस साकार ब्रह्म को खुश करने के लिए जब गुरु के बताए हुए मार्ग का अनुसरण करती हैं तो वो साकार ब्रह्म जो सत्यलोक में बैठा है उन्हें सुख देता है, और गुरु के बताए मार्ग का अनुसरण नहीं करती, जो पाप कर्म करती हैं, सत्यलोक में बैठा हुआ वह ब्रह्म उन्हें कष्ट देता है, उन्हें दुख देता है। धरती लोक में मनुष्य शरीर में बैठी हुई आत्माएं जब किसी पूर्ण गुरु से दो, चार, पांच, छह या सात कोई शब्द ले लेती हैं और उनका उच्चारण करती हैं, लगातार उच्चारण करती रहती हैं, तो इस सत्यलोक में बैठा हुआ साकार ब्रह्म उनसे खुश हो जाता है। और फिर वो आत्माएं जब मनुष्य शरीर को छोड़ती हैं तो फिर वो सीधे यमदूत उन्हें उसी सत्यलोक में ले जाते हैं, जहां से वापस लौटकर फिर उन्हें पृथ्वी लोक पर आना नहीं पड़ता। प्यारे भाइयों बहनों, कैसी लगी ये परिकथा? एक और परिकथा सुनाऊं आपको, जरा ध्यान से सुनिएगा, आनंद बहुत आएगा। एक राजा है, एक चक्रवर्ती राजा, सारी धरती पर जिसका राज है, जिसके राज्य में कभी सूरज डूबता नहीं, मतलब इतना विस्तृत धरती पर उसका राज है कि कभी सूरज डूबता नहीं। वो रहता है स्वर्ण महल में, सोने के महल में, स्वर्ण सिंहासन पर, जो हीरो से, मणि मोतियों से सुसज्जित है, जड़ा हुआ है, वो उस पर बैठा रहता है और वहीं बैठकर वो न्याय करता है। राज्य में फैले हुए उसके दूत उसे आ आकर के खबर देते हैं कि फला व्यक्ति बहुत अच्छा कर रहा है और वो व्यक्ति बहुत ही दुष्कर्मी है, बहुत बुरे कर्म कर रहा है। तो वो स्वर्ण सिंहासन पर बैठा हुआ एक छत्र राजा उन्हें जिनसे वो खुश होता है पुरस्कृत करता है और उन्हें जिनसे वो नाराज रहता है उन्हें दंडित करता है। ऐसा राजा है कुछ लोगों का साकार परमेश्वर, जो इंसान जैसे शरीर में बैठा है। भैया ईश्वर, ईश्वर क्या इंसान के जैसा है? क्या इंसान के जैसा है ईश्वर? यदि इंसान के जैसा है तो श्रुति ऐसा क्यों कहती है, अपाणी पादो जबनो ग्रहीता पश्येत चक्षुष शरणोत्य कर्ण स वेत्ति विश्वम न च तस्यास्ति वेता तमाहुर्ग्रहयम पुरुषम पुराणम। दरअसल जो भी परमात्मा को साकार रूप में मानते हैं उनके लिए परमात्मा ठीक उस राजा की तरह से है जो सिंहासन पर मौजूद है, इंसान के शरीर जैसा है। परमात्मा इंसान के जैसा नहीं है। परमात्मा आयामगत रूप से हम सबसे अलग है, समय से बाहर, और हम सब हैं समय के भीतर। उनका परमात्मा, उनका साकार परमात्मा जरा जरा सी बातों पर नाराज हो जाता है, जरा जरा सी अच्छी अच्छी बातों पर खुश हो जाता है। खुश होता है पुरस्कार देता है, नाराज होता है दंड देता है। परमात्मा ना किसी से नाराज होते हैं, ना किसी को दंड देते हैं। ये जो कर्मों का विधान है ना, वो सारे का सारा हमारा अपना ही बनाया हुआ है और हम ही, मतलब अहम ही इन सबको भोगता है। परमात्मा का इससे कोई लेना देना नहीं है। ये तो स्थिर हैं, ये सिर्फ दृष्टा हैं, ये सिर्फ चैतन्य हैं, ये तो देखते रहते हैं कि संसार में क्या घट रहा है। यदि परमात्मा के साकार रूप को मानना ही है तो उसे मानने में कोई बुराई नहीं है, परंतु परमात्मा का साकार रूप वास्तव में कौन है? परमात्मा का साकार रूप वास्तव में सतगुरु ही होता है। सतगुरु ही परमात्मा का साकार रूप होता है, जो अपना ज्ञान देने के लिए, दरअसल ब्रह्म ज्ञान कभी भी किसी को अपने आप नहीं होता, क्योंकि आज तलक तो हुए हैं जितने स्वयं किसी ने पाया ना। राम कृष्ण और नानक को भी स्वतः नजर ये आया ना। जग को राह दिखाने के हित सबने रीत निभाई है, गुरु चरणों की धूली सबने अपने शीश चढ़ाई है। सदा सदा से ज्ञान की डोरी रही गुरु के हाथों में, कहे अवतार ये अंधी दुनिया समय बिताए बातों में। अपने जैसा बना लिया परमात्मा को, ब्रह्म को अपने जैसा बना लिया। बिल्कुल इस कल्पना से बाहर निकल जाइए। परमात्मा हमारे जैसा नहीं है, परमात्मा सर्वत्र है, समान है। और हाँ, जैसा कि शुरू में दास ने ये बात कही, हर शरीर में आत्मा है, परंतु हर शरीर में एक ही आत्मा है। शरीर चलता है जीव के कारण। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान कहते हैं, देही नित्य बध्यो अयम देहे सर्वस्य भारत तस्मात् सर्वाणि भूतानि न त्वं सोची तुम अर्हसि। यह आत्मा सबके शरीरों में सदा ही अवध्य है, इसलिए तू संपूर्ण प्राणियों के लिए शोक करने योग्य नहीं है। अर्थात सबके शरीरों में एक ही आत्मा है, एक ही जो सदा अवध्य है। तो यहाँ इस वीडियो में मैं आपसे यही निवेदन करना चाहता हूं कि परमात्मा सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है, कहीं कोई इसका निजी धाम नहीं है जहां ये शरीर रूप में विराजमान होकर के बैठा रहता हो, आत्माओं के आने का इंतजार करता रहता हो। आत्मा एक ही है और आत्मा तो स्वयं परमात्मा है। भगवान भी ऐसा ही कहते हैं, उपद्रष्टा नुमंता च भर्ता भोक्ता महेश्वरः परमात्मेति चापि युक्तो देहे ऐस्मिन पुरुषः पर है। इस देह में स्थित यह आत्मा वास्तव में परमात्मा ही है। वही साक्षी होने से उपद्रष्टा और यथार्थ सम्मति देने वाला होने से अनुमंता, सबका धारण पोषण करने वाला होने से भर्ता, जीव रूप से भोक्ता, क्योंकि समस्त कर्मों का फल जीव ही भोगता है, इसलिए आत्मा जीव रूप भी है और जीव रूप होने से यह भोगता है। ब्रह्मा आदि का स्वामी होने से महेश्वर और शुद्ध सचिदानंद घन होने से परमेश्वर ऐसा कहा जाता है। अर्थात ये सब वास्तव में आत्मा के ही रूप हैं, ये सब वास्तव में परमात्मा के ही रूप हैं, ब्रह्म के ही रूप हैं, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, स्वयं भगवान ऐसा कह रहे हैं। तो जो सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है, मौजूद है, आत्मा रूप में शरीर के जर्रे जर्रे में, कण कण में मौजूद है, जो स्थिर है, ना कहीं आता है ना कहीं जाता है, तो ऐसा परमात्मा क्या साकार हो सकता है? कोरी कल्पनाओं से बाहर निकलना पड़ेगा उन्हें जिन्होंने परमात्मा की कल्पना एक साकार इंसान के शरीर जैसी की है। और आपने, आपने तो ऐसे ब्रह्म को सतगुरु की कृपा से कण कण में देखा है और कहते हैं हमने देखा है, हमने देखा है कण कण में हाजिर हजूर सतगुरु की कृपा से। जी हाँ, सतगुरु की कृपा से, केवल और केवल सतगुरु की कृपा से, और कोई उपाय है ही नहीं परमात्मा से मिलने का, ना जप से, ना तप से, ना ज्ञान से, ना योग से, ना समाधि से, कोई तरीका नहीं है। एकमात्र तरीका है पूर्ण सतगुरु की शरणागति। इन्हीं शब्दों के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट करके इसके बारे में बताइएगा जरूर। पसंद आया है तो इसे शेयर अभी कर दीजिएगा और चैनल यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। इन्हीं शब्दों के साथ आप सभी को जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन निरंकार।